पांच ऐसी आदते जो ये बताती है कि अमीर लोग और गरीब लोगों की सोच में क्या फर्क है गरीब लोग हमेशा कोई भी चीज सस्ती खरीते हैं चाहे बाद में वो उनके कोई भी काम ना आए जबकि अमीर लोग सस्ती या महंगी नहीं बलकि best value वाली चीज खरीते हैं जो उनके लिए हमेशा काम आए गरीब लोग हमेशा अमीर बनने का दिखावा करते हैं और लगजरी चीजे खरीतने की कोईसिस करते हैं जो उनके बज़र से कई गुना ज्यादा महंगी हो लेकिन अमीर लोग अमीर होने का दिखावा नहीं करते हैं वह सिर्फ अपने काम पर फोकस करते हैं गरीब सोच वाले लोग हमेशा पैसा बचाना चाहते हैं लेकिन अमीर लोग पैसे लगा कर पैसे से पैसा कमाना चाहते हैं गरीब लोग अपना ज्यादातर समय दूसरों की चुगली करने दूसरों का मजा कोड़ाने और दूसरों में कमिया निकालने में लगा देते हैं जबकि अमीर लोग अपना ज्यादातर समय अपने काम में देते हैं और अपने गोल पर फोकस करते हैं नम्बर फाइब, गरीब लोग समय की कीमत नहीं समझते, वो अपना समय यूँ ही बरबात करते हैं, जबकि अमीर लोग एक-एक मिनट को महत्व देते हैं, दोस्तो यही है वो पांच आदिते जो यह तै करती है कि अमीर सोच और गरीब सोच में क्या फर्क है, दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूरां कर देना